हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका BalmikeeINSTITUTE OF ACCOUNTS AND TECHNOLOGY में। Find output in C language की इस सीरीज में आज हम लोग देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर 47। और जैसा कि आप जान रहे हैं कि ये 400 प्लस क्वेश्चंस की प्लेलिस्ट है, तो आप हमारी इस प्लेलिस्ट के साथ बने रहिए। और यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE कर लें, साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, मैंने तीन लाइन का एक कोड लिखा हुआ है। इस पूरे कोड को आप पहले अच्छे से ड्राई रन करें और इसका आउटपुट सोचें कि इसका आउटपुट क्या आने वाला है। आप थोड़ी देर के लिए स्क्रीन को पॉज कर लीजिए और इसका आउटपुट सोच लीजिए कि इसका आउटपुट क्या आएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि अब तक आपने इसका आउटपुट सोच लिया होगा। तो चलिए मैं इसे एक्सप्लेन करके बताता हूं। देखिए यहाँ पर क्या है, सबसे पहले हम लोग को पहली लाइन सॉल्व करनी है, यानी कि इंट एक्स असाइन 7। तो यहाँ पर एक्स नाम का एक इंट डेटा टाइप का वेरिएबल डिक्लेयर हुआ, उसे मेमोरी में कुछ जगह मिली और वहाँ पर हमने डिक्लेरेशन के टाइम पे ही हमने 7 को इनिशियलाइज कर दिया है, यानी एक्स के अंदर स्टोर हो गया है 7। दूसरी लाइन को देखिए, हमने वाई नाम का वेरिएबल डिक्लेयर किया जो कि इंट डेटा टाइप का है और इसमें हमने एक एक्सप्रेशंस को असाइन कर दिया, यानी ये जो रिजल्ट्स आएगा एक्सप्रेशंस का वो y के अंदर स्टोर होगा और उसके बाद हमने y की जो भी वैल्यू है वो प्रिंट करा दी। तो चलिए इस एक्सप्रेशंस को पहले हम सॉल्व करते हैं। ये हमारा एक्सप्रेशन है। X की वैल्यू कितनी है? X की वैल्यू है 7। अब देखिए होता क्या है कि सबसे पहले हमारा वही ऑपरेटर सॉल्व होता है जिसका प्रेसिडेंस सबसे अधिक हो। तो देखिए यहाँ पर एरिथमेटिक प्लस है, कॉमा ऑपरेटर है। देखिए कॉमा ऑपरेटर और सेपरेटर दोनों होता है, लेकिन यहाँ पर ये ऑपरेटर है। अब हम कैसे पहचानेंगे कि कॉमा ऑपरेटर है या सेपरेटर है? तो दोस्तों इसके लिए मैंने c language बिगिनर लेवल के अपने कोर्स में पूरी डिटेल्स में बताया है और आप उस कोर्स को परचेस करने के लिए आप एक बार हमारी इस वेबसाइट पर ज़रूर विजिट करें। हमारी वेबसाइट का नाम है W W W dot BalmikeeIT dot com. इस साइट पे आप ज़रूर विजिट करें या आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे ज़रूर संपर्क करें एक बार। तो वहाँ पर आपको मैंने बताया है कि जो कॉमा ऑपरेटर होता है इसका प्रेसिडेंस लेवल सबसे कम होता है, लेकिन यहाँ पर देखिए ये पैरेंथेसिस लगा है, ब्रैकेट लगा है, यानी कि पहले ये ब्रैकेट सॉल्व होगा। अब ब्रैकेट जब सॉल्व होगा तो देखिए क्या है, one comma two comma three comma four. तो कॉमा ऑपरेटर लेफ्ट से सॉल्व करता है, यानी कि सबसे पहले ये इवेलुएट होगा, फिर ये इवेलुएट होगा, फिर ये इवेलुएट होगा, फिर ये इवेलुएट होगा और ये इवेलुएट होगा। बहुत सारे लोग आपको बताते हैं कि कॉमा ऑपरेटर जो है राइट मोस्ट रिजल्ट लेता है 5, ऐसा नहीं है, वो पहले लेफ्ट वाले को सॉल्व करता है और इसकी वैल्यू को रिजेक्ट कर देता है, फिर राइट वाले को सॉल्व करता है, उस मतलब जो फिर जो लेफ्ट वाले का राइट रहता है और इसकी वैल्यू को भी रिजेक्ट करेगा। कब तक इसको सॉल्व करेगा और रिजेक्ट करेगा? जब तक कि इसके राइट को कोई भी कांस्टेंट्स या वेरिएबल ना हो। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं इसे लाइन बाय लाइन ही सॉल्व करता हूँ। मैं इसी लाइन को कॉपी करता हूँ और इसका जो रिजल्ट्स आएगा मैं वो आपको उस तरीके से बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले वन सॉल्व हुआ और वन सॉल्व हुआ तो रिजल्ट्स क्या मिला हमें? रिजल्ट्स मिला ये वन अब सॉल्व हो चुका है और वन सॉल्व होने के साथ ही कॉमा ऑपरेटर ने उसे रिजेक्ट कर दिया, यानी उसे डिस्कार्ड कर दिया। अब देखिए इस लाइन को हम लोग कॉपी करते हैं और नीचे पेस्ट करते हैं। अब देखिए यहाँ पर टू सॉल्व हुआ और ये भी रिजेक्ट हो गया। अब इसे मैं फिर से कॉपी करता हूँ और नीचे पेस्ट करता हूँ। अब देखिए थ्री सॉल्व हुआ और थ्री भी रिजेक्ट हो गया। अब मैं इसे फिर से एक बार और कॉपी करता हूँ और पेस्ट करता हूँ। अब देखिए यहाँ पर फोर सॉल्व हुआ और फोर भी रिजेक्ट हो गया। अब जो रिजल्ट्स देखिए मिला, वो रिजल्ट्स क्या है? वो रिजल्ट्स है सेवन प्लस फाइव, यानी कि सेवन प्लस फाइव। अब इसका रिजल्ट हमें क्या मिलेगा? इसका रिजल्ट हमें मिलेगा ट्वेल्व। यानी कि जो कॉमा ऑपरेटर है दोस्तों वो इस तरीके से सॉल्व होता है, उसका स्टेप ये होता है। लेकिन सभी लोग उसको डायरेक्टली रूप से बता देते हैं कि वो राइट मोस्ट वैल्यू ही देगा, यानी स्टूडेंट्स इसको समझ जाते हैं कि यहाँ पर सेवन और यहाँ पर फाइव, ये दोनों ऐड हो जाएगा। लेकिन नहीं, आपको उसी तरीके से इसे सॉल्व करना है जिस तरीके से इसे कंपाइलर करता है, तभी आपकी पकड़ c language पे मजबूत होगी और आपकी प्रोग्रामिंग स्किल अच्छे से डेवलप हो सकती है। तो अब तक आप इसका आउटपुट समझ गए होंगे कि इसका आउटपुट आने वाला है ट्वेल्व। चलिए मैं एक बार इसे आपको बिल्ड एंड रन करके दिखा देता हूँ। जी हाँ दोस्तों, देखिए आउटपुट आपको मिल रहा है ट्वेल्व, हमारा आउटपुट एकदम सही आ रहा है। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आपको कॉमा ऑपरेटर समझने में प्रॉब्लम्स आ रही है तो आप हमारे इस वेबसाइट पर विजिट करके हमारे c language बिगिनर लेवल और c language एडवांस लेवल के कोर्स को परचेज कर सकते हैं और यकीन मानिए बहुत ही कम प्राइस में ये अवेलेबल है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चन आपको अच्छे समझ में आ गया होगा, आप इसका आउटपुट अच्छे से समझ लिए होंगे। चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में मिलते हैं।